हेलो, नमस्कार एंड welcome back. सर्दियों की तैयारी Old monk के साथ। सबसे पहले आप लोगों को बता दूं, ये कोई Old monk का रिव्यू नहीं है, क्योंकि Old monk का रिव्यू मैंने पहले भी किया है और डिफरेंट rum के साथ इसका कंपैरिजन वीडियो भी अवेलेबल है चैनल पे। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा, आप लोग उसको देख सकते हैं। आज हम लोग बात करेंगे why rum is so popular in winter in India, और इसका एक फ्लिप साइड है कि क्या rum सिर्फ Winter में ही पिया जाता है, इस पर भी बात करेंगे हम लोग। और एक अमेजिंग रेसिपी बताऊंगा आप लोगों को rum का, स्पेशली फॉर विंटर्स। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा, जो लोग अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, please do subscribe my channel. Video अच्छा लगे तो वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, सो that ऐसे इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो का मज़ा आपके फ्रेंड भी ले सकें। आगे बढ़ते हैं वीडियो में। सबसे पहला ये सवाल कि क्या rum सिर्फ Winter में ही पिया जाता है? ऐसा बिल्कुल नहीं है। rum को आप सालों भर पी सकते हैं। और अगर मैं आपको एग्जाम्पल के साथ समझाना चाहूँ तो आप ये समझिए कि इंडिया जो है one of the largest manufacturer of rum है। मैंने पहले ही बताया कई वीडियो में कि rum जो है वो बनता है शुगर केन से, और India one of the largest producer है शुगर केन का। और शुगर केन से इतना ज़्यादा अल्कोहल इंडिया में बनता है, आजकल तो 20% अल्कोहल जो कि शुगर केन से बनता है उसको ब्लेंड किया जा रहा है पेट्रोल में भी। तो India is one of the largest producer of alcohol made from sugar cane. तो इसलिए rum का प्रोडक्शन भी इंडिया में सबसे ज़्यादा है। और India is not a cold country. इसके अलावा rum कहाँ फेमस है? कैरिबियन कंट्रीज़ में कई सेंचुरीज से rum वहाँ बनाई जा रही है और वो भी ट्रॉपिकल कंट्री है। जमाइकन rum आप लोग जानते होंगे, तो वो भी कोई कोल्ड कंट्री नहीं है Jamaica. Jamaica is also a tropical country, वो भी गर्म देश है। तो जहाँ भी rum प्रोड्यूस होता है वो सारे के सारे कोई कोल्ड कंट्री नहीं है। तो इसलिए ये कहना बिल्कुल गलत होगा कि rum जो है वो सिर्फ जाड़े में पीने वाला ड्रिंक है या सिर्फ ठंड जगह में या सर्दियों में पिया जाता है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। rum सालों भर पीने की चीज़ है। हॉट क्लाइमेट वाली कंट्री में भी लोग rum को सालों भर पी सकते हैं। इसके ऑपोजिट अगर मैं आपको वोडका से कंपेयर करूं तो वोडका के विषय में ऐसा इंडिया में कोई नहीं कहते हैं कि वो सिर्फ ठंड में पीने की चीज़ है। जबकि आप देखें कि वोडका सबसे ज़्यादा कहाँ बनता है, रशिया में बनता है, यूरोप में बनता है, जो कि कोल्ड कंट्री है। वहाँ पे टेम्परेचर माइनस में जाता है और वहाँ के लोग अपने आप को गर्म रखने के लिए वोडका पीते हैं। तो सिंपल कहानी ये है कि कोई भी अल्कोहल जब भी आप कंज्यूम करते हैं तो अल्कोहल नेचुरली आपके बॉडी को गर्म करता है। तो आप rum पिएँ, वोडका पिएँ या विस्की पिएँ, वो आपकी बॉडी को गर्म करेगा। हाँ, ये बात ज़रूर है कि कुछ अल्कोहल जो है वो सर्दियों में ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, जैसे कि Brandy. इवन वाइन को भी काफ़ी प्रेफर किया जाता है विंटर्स में या कोल्ड कंट्रीज़ में। तो ये पहला टॉपिक ये था मेरा कि rum जो है it's not only for winters, rum सालों भर पीने की चीज़ है, लेकिन जाड़े में और वो भी Old monk पीने का जो मज़ा है उसके क्या कहने। तो वीडियो के दूसरे पार्ट में आज मैं एक अमेजिंग रेसिपी आपको बताऊंगा old monk के साथ, और इसका नाम है old monk with ginger and honey. बहुत ही सिंपल और बहुत अमेजिंग रेसिपी है, फटाफट से बनाते हैं। सबसे पहले मैंने ये दो स्लाइस लिया है जिंजर का और इसको मैं ज़रा सा मडल कर दूंगा। तो इस जिंजर को मैंने मडल कर लिया है और ये गया ग्लास में। इसको रखता हूँ साइड। अब हम लोग इसमें ऐड करेंगे हनी, ऑलमोस्ट टेन एम एल के जैसा, not more than that. तो इसमें आ गया जिंजर मडल किया हुआ और ten M L honey, Dabur honey है ये, आप कोई सा भी हनी यूज़ कर सकते हैं। और अब जाएगी इसमें अपनी फेवरेट old monk, और वो हम डालेंगे इसमें सिक्सटी एम एल। तो हल्का सा मडल किया हुआ जिंजर, टेन एम एल हनी और सिक्सटी एम एल old monk. इसमें हम लोग ऐड करेंगे हॉट वाटर। हॉट वाटर के साथ आपका हनी जो है वो बहुत आराम से ब्लेंड हो जाता है। हल्का सा स्टेयर करेंगे इसको और ये आपका ड्रिंक रेडी है, old monk rum with ginger and honey. Amazing drink है, स्पेशली फॉर winter, ज़रूर ट्राई कीजिए, मज़ेदार। फिर से रिक्वेस्ट करूंगा, ज़रूर ट्राई कीजिए इस रेसिपी को इस Winter में और कमेंट करके बताइए कैसा लगा आपको ये ड्रिंक। I hope video आपको अच्छा और इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, सो that ऐसे इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो का मज़ा आपके फ्रेंड भी ले सकें। मिलेंगे फिर ऐसे इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक take very good care of yourself. Bye bye.